पेरिफेरल न्यूरोपैथी यानी हमारी जो पेरिफेरल नर्व होती है, नसें होती है, उनके अंदर कमजोरी आ जाती है, वहाँ पर डैमेज हो जाता है या किसी तरीके की कोई इंजरी हो जाती है, उसकी वजह से हमारे को अलग अलग तरीके के सिम्टम्स नज़र आते हैं। तो उन सिम्टम्स को होम्योपैथी की मेडिसिन किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, यानी आपकी नसों के अंदर जो कमजोरी आती है, वीकनेस महसूस होती है, उसको होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से कैसे ठीक किया जा सकता है, इसको जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि हमारी पेरिफेरल जो नर्वस सिस्टम होता है, हमारे दिमाग और हमारे स्पाइनल कॉर्ड के अलावा जो हमारी नसें हमारी पेरिफेरल के अंदर सप्लाई होती है, उनके अंदर किसी भी कारणवश कोई डैमेज या नर्व इंजरी हो जाती है तो वहाँ पर आपको अलग-अलग तरीके के सिम्टम्स नज़र आने लग जाते हैं। तो उन सिम्टम्स को हम बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप, आप कैसे पहचानेंगे कि आपकी नर्व इंजरी की वजह से या नर्व के अंदर वीकनेस के कारण ये सिम्टम्स आ रहे हैं। तो शुरुआत के अंदर अगर मान लीजिए आपके हाथ पैरों में कोई दिक्कत हो रही है तो क्या लगेगा, आपकी चमड़ी के नीचे या स्किन के नीचे ऐसा लगता है कुछ रेंग रहा है, कुछ चींटियाँ सी चल रही है, ऐसा सेंसेशन होता है। वहाँ पर झुनझुनी सी महसूस होती है, ऐसा लगता है कोई सुइयां सी चुभ रही है। जैसे जैसे सिम्टम्स आपके प्रोग्रेस करते हैं वहाँ पर आपको सेंसिटिविटी बढ़ती हुई महसूस होती है। हल्का सा भी हाथ लगाएंगे बिल्कुल दर्द का एहसास होगा, हल्की सी पार्ट में कोई टच होने से एकदम से करंट सा दौड़ेगा। या फिर जैसे जैसे आपकी ये सेंसिटिविटी या सिम्टम्स बढ़ते हैं वहाँ पर क्या होता है, बहुत तेज़ दर्द होने लग जाता है। दर्द की खास पहचान क्या होती है, नर्वस सिस्टम में जहाँ दर्द होता है बर्निंग पेन होता है, तेज जलन वाला दर्द। आपने देखा होगा कि हाथ पैरों में काफ़ी लोगों की जलन रहती है, जलन इतनी तेज़ होती है कि कुछ भी आप लगा लें उसमें आराम नहीं मिलता है। ऐसी जो जलन होती है वो होती है मेनली आपके पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की वजह से। उसके बाद जैसे जैसे सिम्टम्स और प्रोग्रेस करते हैं वहां पर क्या होता है, नमनेस आने लग जाती है, सुनापन का एहसास होने लग जाता है, ऐसा लगता है पार्ट बिल्कुल सुन हो गया है, वहां पर किसी तरीके का सेंसेशन कई बार मालूम नहीं चलता है, या आप ठंडा गर्म लगाते हैं तो भी उसका एहसास मालूम नहीं चलता है। लेकिन और ज़्यादा अगर इससे प्रोग्रेस करते हैं सिम्टम्स तो क्या होता है, वो पार्ट ऐसा लगता है कि पैरालाइज हो गया है, वहाँ पर कुछ ताकत ही नहीं बची है, उस पार्ट के अंदर कुछ एहसास बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। तो ये कंडीशन होती है पेरिफेरल न्यूरोपैथी के अंदर। तो शॉर्ट में हम बात करते हैं कि क्यों होती है ऐसी कंडीशंस। आज के समय के अंदर मेन कारण है डायबिटीज। जैसे देखा था डायबिटिक न्यूरोपैथी, इससे रिलेटेड हम अलग से वीडियो लेके आ रहे हैं कि जिन लोगों को डायबिटिक न्यूरोपैथी है, जिनके अंदर नसों की समस्या है, उनके लिए कौन-कौन सी मेडिसिन यूज की जा सकती है। इसके अलावा बहुत सारी ऑटो इम्यून डिजीज, कई तरीके की ऐसी बीमारियां होती है जो हमारी जो इम्यूनिटी को सप्रेस करती है, दबाती है, उसको कंप्रोमाइज करती है। ऐसी कंडीशन के अंदर भी पेरिफेरल न्यूरोपैथी की संभावना होती है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हम यूज़ करते हैं जिनकी वजह से आपको हो सकती है कुछ बहुत सारी ऐसी डिजीज़ होती है, कोई कई तरीके के इन्फेक्शन बॉडी के अंदर होते हैं, उनकी वजह से भी आपको हो जाता है। या जो लोग एडिक्शन के शिकार होते हैं, नशा करते हैं, शराब का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी ऐसी ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ उनको खानी पड़ती है किसी कारणवश, या जो मुख्य कारण होता है इंजरी, आपकी नसों के अंदर किसी भी कारणवश कोई इंजरी हो जाती है तो आपको पेरिफेरल न्यूरोपैथी डेवलप हो सकती है।
चलिए बात कर ली कि आपकी पेरिफेरल न्यूरोपैथी किस तरीके की होती है, क्यों होती है। अब बात करते हैं कि इसको ठीक कैसे किया जा सकता है। होम्योपैथी के अंदर इतनी पावर होती है कि आपकी ऐसी समस्याओं जो कोई भी मेडिसिन ठीक नहीं कर पाती, वहाँ पर अच्छा वर्क करती है होम्योपैथी की मेडिसिन, और नसों के अंदर तो बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देती है। तो चलिए बात करते हैं कि स्टेप बाय स्टेप अगर आपके सिम्टम्स आपको नजर आते हैं तो उस तरीके से ही होम्योपैथी की मेडिसिन सेलेक्ट की जाती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन सी मेडिसिन आपको यूज करनी चाहिए अगर आपको इस तरीके की समस्या है। पहली जो खास मेडिसिन है वो आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम के अंदर हम समझते हैं कि जो भी आदमी होता है जिसके अंदर जिसको पता चलता है कि मेरे हाथों पैरों में जलन है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी की शिकायत है, तो सबसे बेस्ट मेडिसिन आर्सेनिक एल्बम। इसके अंदर इतनी ज़्यादा तेज़ जलन होती है कि आप ठंडा गर्म कुछ भी लगा लेते हैं, आराम नहीं मिलता है, तो उस कंडीशन में आर्सेनिक एल्बम का आप ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। बिना सोचे समझे इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। सेकंड जो स्टेप बाय स्टेप आपको बर्निंग पेन है, उसके बाद आपको क्या हो सकता है, आपको ऐसा लगता है कहीं हाथ पैरों में सुइयां सी चुभ रही है, प्रिकिंग सेंसेशन हो रहा है, तो वहाँ पर यूज़ की जा सकती है पिक्रिक एसिड। इनकी थर्टी पावर को आप यूज़ कर सकते हैं, पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार लिया जा सकता है। थर्ड नंबर की जो मेडिसिन है ऑक्जेलिक एसिड। ऑक्जेलिक एसिड क्या होता है कि धीरे धीरे आपके जो सिम्टम्स प्रोग्रेस करते हैं वैसे वैसे सिम्टम आगे बढ़ते हैं, तो इसके अंदर आती है नंबनेस, वो पार्ट धीरे धीरे सुन सा एहसास देने लग जाता है, पार्ट ऐसा लगता है कि उसमें सेंसेशन कम है, तो वो कंडीशन में आप ऑक्जेलिक एसिड का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट, जैसे जैसे आपके सिम्टम्स और बढ़ते हैं, कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होता है कि जैसे लगता है उस नस को, उस पार्ट को काट दिया गया है, या उसमें बहुत तीखा चीज़ चुभा दी गई है, या तीखी चीज़ चुभाने की वजह से आपकी नर्व डैमेज हो गई है, वहाँ पर यूज की जाती है हाइपेरिकम। हाइपेरिकम थर्टी पावर को आप पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अब लास्ट में आपको एक मेडिसिन और डिस्कस करूंगा, वो है दोस्तों जहां पर आपका पार्ट ऐसा लगता है कि पैरालाइज हो गया है, उस हाथ में या उस सेंसेशन बिल्कुल ही खत्म हो गया है कि अब काम करना ही बंद कर दिया है, तो उस कंडीशन में आप कोस्टिकम थर्टी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोस्टिकम टू हंड्रेड का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, वो डिपेंड करती है पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग। इसके अलावा भी बहुत सारी मेडिसिन मैंने केवल आपको ब्रीफ के अंदर चार या पांच मेडिसिन बताई है जो जनरली यूज की जाती है, लेकिन इसके अलावा अगर आप मेडिसिन का यूज चाहते हैं या इनसे आपको रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं तो आप नज़दीकी होम्योपैथी डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं, या आप चाहते हैं हमारे से परामर्श लेना तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये नर्व से संबंधित या पेरिफेरल न्यूरोपैथी से संबंधित जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम नई नई जानकारियाँ, नई वीडियोज़ आपके साथ जरूर शेयर करते हैं, उनकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल सकते हैं। मिलते हैं नई जानकारी में वीडियो के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।